नमस्कार देवी और सजनो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं SS Researcher में आज मैं आपको बाताऊंगा आप State Bank of India के ATM मसीन पर जाकर आप क्या से विड्राव कैसे कर सकते हैं ये बहुत सारे लोगों को मालूम होगा बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं होगा जिनके पास पूराना जिनके पास पहले से ATM कार्ड है वो लोग इस वीडियो में कॉमेंट करेगा भाई तुम क्या क्या वीडियो बनाते हो और जिनके पास एक नया ATM कार्ड मिला होगा उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट है तो भाई प्लीज इसमें कोई गलत कॉमेंट नहीं किजिए अगर आपको फर्स्ट बार नया में ATM कार्ड मिला होगा तो साथ आपको भी मालूम महीं होगा कि कैसे विड्रॉग कैसे करते हैं ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो ATM मशीन पर जाकर कैस को विड्रॉग करना चाहते हैं ये वीडियो तिर्फ only for only new ATM user के लिए हैं तो चलिए आज हम आपको बताते हैं आप ATM मशीन पर जाकर ATM कार्ड से पैसा को कैसे विड्रॉग कर सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर शुरू करते हैं तो देवी और सजनो सबसे पहले आपको ATM मशीन पर जाना है ATM मशीन पर जानने के बाद आपको अपना ATM कार्ड पकरना है इस परकार से ATM कार्ड पकरने के बाद आपको यहाँ पर एक green color का option मिल जाते हैं आप अपना ATM कार्ड इस green color का option में डालिए जैसी आप इस slot में आप अपना कार्ड डालते हैं और आपको यहाँ पर कार्ड डालने के बाद आपको 2-3 सेकेंड तक आपको अपना कार्ड इसी में रखना है उसके बाद आपको अपना कार्ड निकाल लेना है कार्ड निकालने के बाद आपके सामने एक इस प्रकार से option आजाएगा आप यहाँ पर banking पर किलिक किजिए बटन पर किलिक करने के बाद आपके सामने एक option आजाएगा language तो आप अपना language यहाँ पर select कर लिजिए Hindi English आप यहाँ पर English select कर लिजिए उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इंटर एनी नमर तो आप यहाँ पर 10 नमर से लेकर 99 अंग तक आप यहाँ पर कोई भी टैप कर सकते हैं 20, 30, 40, 50, 60, 70 कोई भी नमर आप यहाँ पर टाइप कर देजिए और उसके बाद आप Yes पर किलिक कर देजिए Yes पर किलिक करने के बाद आपके सामने एक option आ जाएगा Please enter your pin आप अपना ATM कार्ड का pin यहाँ पर टाइप कर देजिए और आप नीचे में देख सकते हैं आपको एक box मिल जाते हैं कीबोर्ड यहाँ पर है तो आप इस कीबोर्ड के साहिती से आप अपना pin यहाँ पर टाइप कर देजिए पिन टाइप करने के बाद आपके सामने अपने आप एक इस परकार से पेज आ जाएगा और आप second option में देख सकते हैं cash withdrawal आप यहाँ पर cash withdrawal पर किलिक कर दिजिए किलिक करने के बाद आपके सामने एक option आजाएगा form current form saving तो आप यहाँ पर form saving पर किलिक कर दिजिए saving पर click करने के बाद आपके सामने एक option आ जाएगा please enter amount तो आप अपना amount यहाँ पर type कर दिजिए इस keyboard के सहायते से amount type करने के बाद आप yes पर click कर दिजिए yes पर click करने के बाद आपको एक option मिल जाएगा please collect cash आप नीचे में देख सकते हैं आपका cash यहाँ पर आ चुका है नीचे से तो आपको अपना cash तुरंत ही यहाँ से निकाल लेना है अगर आप उपना पैसा नहीं निकालते हैं तो आपका पैसा यहाँ पर फस जाएगा और cash फसने के बाद आपका balance आपका पैसा कोई दूसरा लोग ले जाएगा तो इसलिए आप अपना amount फटा फट से यहां से निकालीजिए आप अपना slip ले लीजिए यहां से तो देवी और सजनू आसा करते हैं कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा तो देवी और सजनू अगर आपको इस वीडियो से थोरा भी कुछ फैदा हुआ है तो आप इस वीडियो को like कर देजिए हो सके तो share भी कर देजिए अगर आप और ऐसा ही ऐसा वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारी YouTube चैनल को subscribe कर लीजिए जिसका नाम है SS Researcher सब्सक्राइब करने के बाद इस बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हम जब भी कोई नया वीडियो अफ्लोड करेंगे तो आपको notification मिल जाएगा और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख पाईएगा तो तब तक के लिए जैहिंद वन्दे माधरम